आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि किस तरह से आप अपने डिलीट एप्स या फिर अनिस्टॉल एप्स को प्लेश्टोर से हटा सकते हैं दोस्तों क्या होता है कि कई बार हम प्लेश्टोर से एप्लेश्टोर से डाउनलोड करते हैं जैसे हमें login ID पर click करेंगे तो यहाँ पर आपको manage apps and device का option मिलेगा आपको इस manage apps and device वाले option पर click कर देना है तो हम यहाँ पर इस पर click कर देते हैं जैसे हम यहाँ पर इस पर click करेंगे तो यहाँ पर हमको manage का एक option दिखाई देगा आपको इस install वाले option पे click करना है तो यहाँ पर install वाले option पे click करेंगे तो यहाँ पर not install का एक option दिखाई देगा तो हम यहाँ पर not install वाले option पे click कर देंगे तो जैसे हम इस not install वाले option पे click करेंगे तो दोस्तों यहाँ पर यह जितने भी application आ जाएंगे यह application हमने यहाँ पर download किये थे और download करने के बाद हम इसको install भी कर चुके और delete भी कर चुके पर play store के अंदर यह application अभी भी यहाँ पर दिखा रहा है तो इस application को डिलीड करने के लिए यहाँ पर play store से हमको यहाँ पर box के अंदर tick करना है है कि करने के बाद हम यहाँ पर जिस भी एप्लिकसिन को यहाँ पर करना चाहिए यहाँ पर डिलीट करना चाहिए तो हम यहाँ पर यहाँ पर आपको दिखाएगा रिमूफ selected app यानि कि जिस application को अपने पहले से इंस्टॉल कर चुके थे आप यहां पर उसको प्लेटोर से भी हटाना चाहते हैं तो आगर आप उसको रहताना चाहते तो आप यहां पर रिमूव वाले अप्शन पर क्लिक करेंगे तो यह आपकी यहां पर लिस्ट से हट जाएगा तो दो करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी होगी और वीडियो अच्छे लगी तो इस वीडियो को लाइक ज़रू करें और नए हैं तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूलें थैंक्यू वेरी मुच